नमस्कार से ट्रेन पर चड़ने के लिए रैप की व्यवस्ता होगी ताकि भोगी में आसानी से दिव्यांग प्रवेश कर सकी आगामी मान सुत्र सत्र में दिव्यांगों के लिए संशोधन के साथ बिलपेश किया जाएगा सौरब मर अशोकनगर पटना धन्यवाद नमस्कार दिव्यांग पत्र की पहली डिल जितने फित्सी दिव्यांगत चाहिए उतने हजार रिश्वत्तो फरजी दिव्यांगता प्रमान पत्र के जरिये शिक्षक को नोपनी पाने वाले यूकों ने बंखास्त होने के बाद भासकर से बड़े खुलासे किये है प्रजी कारियों वर डाक्टोर की पहली शर्थ यह होती थे कि जितनी फित्सी की दिव्यांगता का प्रमान पत्र चाहिए उतनी हजार की रिश्वत्त देना होंगा प्रदेश में 256 युवा यूतियों ने शिक्षक बनने के लिए दिव्यांग प्रमान पत्र का सहारा लिया इनमें कई शिक्षक ने दुरुष्टीन बहरे न होने के बाद भी सटफिकिट के आधार पर सितारी शिक्षक की नौकरी पाली जांच में जांच प्रदिश के अलग अलग जिल्यों के प्रदस्त सत्यातर शिक्षकों के दिव्यांग प्रमान पत्र के पंजी यन का रिकॉर्ड जिल्ला अस्पताल में नहीं पाया गया इस अधार पर लोग शिक्षक आयुक्त अणोभा श्रीवास्तों ने कलेक्टर मुरोना को सभी प्रकार के सम्मंदित खिलाफ AFIR के लिए लिखा है आयुक्त ने कारवाई के लिए कमिशनर व आईजिसे भी चर्चा करने की इमबात की है परजी दिव्यांग सर्टिकेट बनवानिंग के मामले में एक बाबू और दो डॉक्टर्स की भूमिका संदीक्त हैं इन में से डॉक्टर राकेश रमा और विकलांग पुनर्वसन केंद्र के बाबू प्रमोट सिरस्वार का निदन हो चुका है धन्यवाद नमस्तार पर डाला डालने वाले 16 शिक्षक बर्खास्त पुद को दिव्यांग बनाकर फर्जी प्रमान पत्र के आधार पर नौकरी पाने वाले 4 जीलों के 16 शिक्षक को बर्खास्त कर दिया गया है इन में 3 शिक्षक मुरोहना, 7 शिवपुरी, 5 शयोपुरा और एक कटनी का है इस अधिकारियों को पत्र भेज दिये गए है, प्रारंबिक परताल में पताशला की 226 आयोदोकोनी ऐसे थे जिनोंने मुरोना के फर्जी दिव्यांग प्रमान पत्र बनाकर आरक्षन का लाब लिया जिन में से असी दिव्यांग प्रमान पत्र का कोई पंजी करन जीला अस्पताल मुरोना से नहीं मिला इसकी पुष्टी मुरोना के सिवियल सर्जन डॉक्टर विनर्द गुत्ता ने की उन्होंने अपनी रिपोर्ट कलेक्टर मुरोना को भैज दी है बता दे कि शिक्षक भर्ती के रिकॉर्ड में इन 226 दिव्यांग प्रमान पत्रों के मुरोना से जारी होने की जानकारी मिली इसके बाद आयुक्त लोक शिक्षक ने इससे जाच कलेक्टर की शेश पंजी करन पर कर दी धन्यवाद नमस्ते कोटा में प्रतंबार राष्टिये दुष्टी हिन कवी सम्मिलन 27 को हिंदुस्तान एक्सप्रेस कोटा राजस्तान दुष्टी हिन ने शक्तिजन सेवा समिति की बैठक आज राजुख हंगार के अद्धिक्षता में आयुज़ित की गई समस्ता के महासर्चीव डक्टर कल्यान सिम्हाडा ने बताया कि कोटा में 27 जुन को पहली बार हैलन केलर दिवस पर समस्ता धोरा राष्टी कवी सम्मिलन रोटरी बिनानी सबागर चावनी में आयुज़ित क्या जा रहा है जिसमें राष्टी स्तर के कवी भाग लेंगे कवी सम्मिलन में देश के कई जाने माने कवी आपको हसाएंगे गुदगुदाएंगे और राष्टी की बात करेंगे इन कवियों में मुख्य रूप से डगराज स्थान से वीर रस के कवी अशोक कुमार सोनी हंडवा से कवी अकबर ताच उत्तरप देश से हास रस के कवी राम खिलाडी सोडेशी शुंगार रस की कवी त्री कुमारी खोशी सोनी अजमेर से कवी संदीप त्रिवेदी, दिल्ली से कवी चंद्रवीर, मद्यपते से कवी राजेश काहर, भोपाल से प्रियेश गुपता, इटा से कवी त्री अंजुसीह, आधी कवी भाग लेंगे तो कोटा में प्रथम बार राष्टे दुस्टीम कवी समयलन 27 जून को संपन्न हो रहा है, धन्यवाद